Hello to everyone, जय हिंद स्टूडेंट्स। सो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं composition of intelligence bureau. Intelligence bureau किस तरीके से उसका पूरा स्ट्रक्चर है, जॉइंट डायरेक्टर क्या होता है, डायरेक्टर क्या होता है, इसके अलावा आपके IB ACIOs क्या होते हैं, ACIO से ऊपर डीसीआईओस क्या होते हैं, वो कहाँ पे काम करते हैं, उनका पूरा ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बगैर किसी देरी के साथ और शुरुआत करते हैं composition of intelligence bureau, right. तो बच्चों बहुत पॉजिटिवली दिवाली का माहौल चल रहा है, आपको ढेरों शुभकामनाएं दिवाली की। लेकिन इस दिवाली के साथ साथ ये भी सोचिए कि ठीक है आज अवसर कम है लेकिन पढ़ते रहिए, आगे अवसर बहुत अच्छे निकलने वाले हैं और अवसर बहुत अच्छे निकलने का फायदा तभी उठा पाएंगे जब आप जो है अपनी पढ़ाई को कंटिन्यूस रखेंगे। इसी तरीके से आप अपने एग्जाम को क्रैक कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज composition Of IB का, Intelligence Bureau का। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं स्टूडेंट्स की जो IB होती है उसका एक तरीके से अगर बात किया जाए तो बहुत ही अलग-अलग फौजों से IB का गठन होता है। इन द सेंस मैं आपको बताऊं, एक होती है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, वो हमें समझ आती है, लेकिन एक बहुत बड़े लेवल पे डेप्यूटेशनल रिक्रूटमेंट भी होती है। डेप्यूटेशन का मतलब ये होता है कि जैसे फौज है, आर्मी नेवी एयरफोर्स है, वहां के बंदे उठा लिए, ठीक है, अपनी आईपीएस है, इंडियन पुलिस सर्विसेज, वहां के सीनियर ऑफिसर्स उठा लिए, अपनी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस है, वहां के सीनियर ऑफिसर्स या जवानों को उठा लिया। डेप्यूटेशन लेवल पे IB बहुत नेक्स्ट लेवल पे काम करती है। तो आईपी, IB में मल्टीपल जगहों से ऑफिसर्स और जवान्स आते हैं, चाहे वो आर्मी नेवी एयरफोर्स है, चाहे वो आपकी आईपीएस है या स्टेट पुलिस है, या फिर आपकी जो है सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस है। अलग-अलग जगहों से, अलग-अलग संस्थाओं से IB में काम करने के लिए लोग आते हैं। लेकिन याद रखिएगा, IB में ऐसे नहीं कि मन किया और चले गए IB में काम करने, प्रॉपर तरीके से selection process होता है, तभी आप आगे जाके IB में जाते हैं और वहां पे काम करते हैं, ठीक है। तो ये तो मैंने आपको बता दिया। अब IB जो है उसका जो सबसे ऊंचा जो पद होता है वो मैंने आपको बताया था डायरेक्टर Of IB होता है, डायरेक्टर ऑफ Intelligence Bureau होता है, और उस डायरेक्टर के नीचे सारे के सारे joint director, assistant director, DCIO, इस तरीके से पद होते हैं। डायरेक्टर जो होता है और IB का जो ऊपर का मैनेजमेंट होता है, ऊपर का एडमिनिस्ट्रेशन होता है, वो सारा का सारा आईपीएस ऑफिसर्स के द्वारा देखा जाता है। आईपीएस ऑफिसर्स जो है ऊपर का मैनेजमेंट देखते हैं, राइट। चलिए, तो इसके अलावा मैं आपको बता देता हूं कि देखिए ग्रुप ए गजेटेड ऑफिसर यानी कि आईपीएस ऑफिसर्स ही होते हैं जो ये सब चीजें देखते हैं। अब मैं डायरेक्टर के नीचे जो होता है वो एसआईबी होती है। एसआईबी मतलब सब्सिडरी Intelligence Bureaus होती हैं। क्या होती है? सब्सिडरी Intelligence Bureaus होती है, जिनको हेड करता है कौन सा डायरेक्टर? जॉइंट डायरेक्टर या उससे ऊपर का डायरेक्टर जो है उसको हेड करता है, ठीक है। उसके अलावा बट जो एसआईबीज होती है, जो छोटी छोटी एसआईबीज होती है, सब्सिडरी Intelligence Bureau, वहां पर कई बार डेप्यूटी डायरेक्टर भी उसको हेड करता है। सो जनरली एसआईबीज को जॉइंट डायरेक्टर के रैंक का जो है व्यक्ति हेड करता है, लेकिन जो छोटी होती है एसआईबीज उसमें आपका डेप्यूटी डायरेक्टर भी है उसको हेड करने के लिए होता है। डोंट वरी, मैं आपको एक चार्ट बना के भी दिखाऊंगा, फिर आपको पता चल जाएगा। एसआईबीज जो होती है Intelligence Bureaus, उसमें बहुत सारी यूनिट्स होती हैं, तो उन यूनिट्स का जो हेड करता है डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे, वो हेड करता है असिस्टेंट डायरेक्टर या फिर डीसीआईओ करता है, that is deputy central intelligence officer, DCIO. उसके अलावा जो है मैं आपको बता देता हूँ, IB जो है बहुत सारे अपने, इसके अलावा भी बहुत सारे अपने फील्ड यूनिट्स जो हैं या हेडक्वार्टर्स को रखता है, अपना बना के रखता है। जैसे कि वो जो फील्ड यूनिट्स और हेडक्वार्टर्स होते हैं वो अलग-अलग चीज़ के होते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल इंटेलिजेंस टेररिस्ट से रिलेटेड जो इंटेलिजेंस यूनिट हो गई, या फिर uh, बात की जाए तो और अलग-अलग जो है वेपन से रिलेटेड हो गई या एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड हो गई, तो अलग-अलग यूनिट्स जो है IB बना के रखती है, यूनिट्स को मेंटेन करके रखती है। अब मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा चार्ट दिखाता हूँ। ये देखिए, ये चार्ट दिख रहा होगा, तो डायरेक्टर तो सबसे ऊंचे पद पे आ गया, उसके नीचे SIB subsidiary intelligence units bureau का यूनिट्स होती है, वो ज्वाइंट डायरेक्टर का पद जो होता है उसको देखता है। फिर इसके अंदर जो है डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स होते हैं, जिसको एडी असिस्टेंट डायरेक्टर या फिर डीसीआईओ जो है वो कमांड करता है या वो देखता है, ठीक है। अब देखिए नेशनल लेवल पे IB के पास और भी बहुत सारी यूनिट्स मैंने आपको बताई, जैसे कि टेररिज्म से रिलेटेड, काउंटर टेररिज्म से रिलेटेड, वीआईपी सिक्योरिटी से रिलेटेड, थ्रेट्स असेसमेंट से रिलेटेड, या जम्मू कश्मीर जैसे सेंसिटिव एरिया से रिलेटेड यूनिट्स जो है IB के पूरे देश में होती है, राइट। ओके, नाउ इससे यही दिखता है स्टूडेंट्स की यार आ, अगर IB की इतनी सारी भारत में यूनिट्स है तो आपकी पोस्टिंग कहीं पर भी हो सकती है। लेकिन दूसरा पॉइंट ये भी हो सकता है कि यार अगर आप नॉर्थ के हैं तो आप दो तीन साल साउथ में सर्विस देंगे, उसके बाद ऑब्वियसली आप रिक्वेस्ट पे नॉर्थ पे जा सकते हैं। ऐसा कहीं पर भी मैंडेटरी नहीं होता है कि आप रिक्वेस्ट बेसिस पे, कोई जेन्युइन रीजन के बेसिस पे आप अपनी पोस्टिंग नॉर्थ में भी ले सकते हैं, राइट। क्योंकि नॉर्थ में भी बहुत सारी IB यूनिट्स तो होंगी ही होंगी, राइट राइट। तो इन ऑफिसर्स जो है ये आ, इनको जो है ये जितने भी ऑफिसर्स होते हैं जो IB के मेंबर्स होते हैं उनको एक मंथ की एक्स्ट्रा सैलरी भी मिलती है और बहुत सारे बेनिफिट्स जो हैं इनको मिलते रहते हैं, राइट। तो हमने कॉम्पोजिशन में यही समझा कि IB जो है वो टॉप लेवल में डायरेक्टर है, उससे नीचे एसआईबी है, एसआईबी से नीचे IB हेडक्वार्टर्स है, IB हेडक्वार्टर्स है, और IB हेडक्वार्टर्स के नीचे जो है वो अल्टीमेटली बहुत सारी यूनिट्स है और उन यूनिट्स में आपको पूरे ऑल ओवर इंडिया में ही यूनिट्स देखने को मिलेंगी, ठीक है। So make sure you prepare very well with this any को right with this particular batch जो आप बैच ले सकते हैं और तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू सो मच, जय हिंद।